हाई फ्रेंड मैं अंकीत यह सोना लिका का डियाई 35 है इसका जो एस्ट्रिंग फिडी हो गया था इस्ट्रिंग फैल हो गया था इसका मैंने एस्ट्रिंग बॉक्स को बाहर निकाल लिया है इसको मैंने डिस्डिसेंबल कर लिया है इसका यह बाइडिंग है जो पूरी तरह से दुर्वास्क करने के वाद बायरिंगे यह दोनों बायरिंग और नाया डालेंगे यह पैस ह्यों के यह राए है कि अगर आप लोग मेरी चेनल पहली बार आएतो चेर्म को सब्सक्राइब करें ऑ गंटी के बेल आ कन को प्रेस कड़े जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्दी मिलता रहेगा यह 49 HP के सिरनी में आता है RX मोडल और इसको मैंने फिट कर लिया है यह इसका बाइडिंग है जो 69 करके आता है यह ऑक्सिड कमपनी का यह बाइडिंग इसका कीट आता है दोनों साइड बाइडिंग का करन को हम डाल देते हैं इसके बाद होजिंग में करन डाल देते हैं कि यह हो जिंग में यहां लगता है इसके बाद थोरा सा गिरीश लगा के यह बॉल बाइडिंग को इसमें रख देते हैं और न को साफ्ट में ठोग लिया है इस कन को इसमें इस साप्ट को इसमें लगाना है इसके बाद उपर से ये बॉल देके बैडिंग देके इसके बाद कन को यहां पर लगाएगा कन एक और निचे में एक कन लगता है इसको मैंने डाल दिया है निचे बैडिंग फिट हो चुका एक ये बीच में रहता है और इसक को मैंने अच्छी तरह से सीमपती देखे टैट करके देख लेना है कितना हच्छा है या टाइट है यह इसे लगता है इसके बाद उपर से बैरिंग का कम लगता इसके बाद स्ट्रिंग का पाइप लगता है साप्ट के उपर से लगता है इसको प्रेस करेंगे यह असानी से च और फिडी भी रहना चाहिए और यह है इस ट्रिंग को मैंने लगा दिया है जो है इसका 24 नमर का वाईसर लगता है 24 नमर का नट लगता है उसको लगाने के बाद इसको टैट कर लेते हैं यह श्ट्रिंग का काम कंप्लीट हो चुका है और श्ट्रिंग वाला सब्ट का काम पांकी रागया है जिसमें आर्म लगता है आर्म सब्ट का यह इसमें लगता है यह असानी से लग जाता है साइड से इसको लगाना पड़ता है इसके बाद यह सब्ट कि शाप्ट लगएगा वह बीच में आ जाता है और जहां पर यह बुस्ट लगता बुस्प्लेट लगता है उसके अंदर में एक टिकली वासर कि एड़स्टर जो लगता है इस ट्रिंग फॉल्स को दुड़को मारते हैं वह एड़स्टर लगता है उसी में कि इसको तब तक सी देदी सामें रख लेते हैं अच्छा से यह जो है जहां पर बुस्ट लगता है उसके अंदर में जो हॉल है वहां पर लगेगा तब तक यहां रखे हैं यहां नहीं लगता है इसमें लगेगा यह दिरिस लगाएक वहां रख दिये थे इसमें मैंने इसको डाल दिया है इसके बाद इसका प्लेट लगाएंगे Silicon ट्यूब लगाने के बाद, मैंने Silicon ट्यूब लगा दिया है, hunch में थूरा सा क गिरिस लगा ले ना है, इसके बाद, 13 number का बॉलरे लगता है सारे 13 number का बॉल्ड को मैंने लगा दिया है, इस्टिंग एर्जेस्टर भी यहांपर,9 number का बॉल्ड लगता है, चोबिश नमर का चक बॉल्टर चकनट लगता है यह धक को काटने के लिए है यह धक इससे कम हो जाता है 00 करना है तो टैट करते जाएंगे जिससे एस्टिंग जाम भी ना हो यह कंप्लीट हो जाएगा यह टैट हो गया है इसके बद यहां पर एक इस परकार से धकन लगता है कंप्लीट हो गया मेरा इस्टिंग